हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप अच्छे हैं। और आज आपके लिए मैं लेके आया हूं BSc 1st year का केमिस्ट्री के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो यदि आप BSc 1st year के अंदर हैं, यदि आप बीएससी पार्ट फर्स्ट के अंदर हैं, तो आपको केमिस्ट्री, केमिस्ट्री का जो पेपर सेकंड है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, केमिस्ट्री है उसका पेपर सेकंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इसके महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा जो कि परीक्षा में आने लायक हैं और वो पिछले पाँच वर्षों में आए हुए क्वेश्चन हैं। तो देखिए आगे आपको एक बात मैं ज़रूर बता दूं कि जो science Foundation चैनल है इस पर आपको BSc 1st year के सभी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और सभी पेपर जो 2016, 17, 18, 19, 20 के अंदर जो पेपर आए हैं आपको ज़रूर मिलेंगे। यहाँ पर प्ले लिस्ट में जाके आप देख लें और चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक ज़रूर करें, जिससे कि जो मैं मेहनत कर रहा हूँ वो आपके काम आ सके। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे टॉप फाइव क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे और थोड़ी सी ये सूचना आप देख लें, क्योंकि अधिकांश बच्चों को पता नहीं रहता है कि किस प्रकार से क्या करें, समझ में नहीं आता है कहाँ पे BSc 1st year का है, सेकंड ईयर का है, थर्ड ईयर का है। तो देखिए, पिछले पाँच वर्षों में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्न आपको science Foundation चैनल पर करवाए जा रहे हैं। पिछले पाँच वर्षों में पूछे गए परीक्षा में जो क्वेश्चन आए हैं उनको यहाँ पे करवाया जा रहा है। तो आप इन्हें लिख लेंगे और नोट्स बना लेंगे। इन क्वेश्चनों को लिख लीजिएगा और इनके नोट्स बनाइएगा अच्छे तरीके से, जिनको आप याद कर सकें। और कुछ बुक वुक नहीं पढ़ने की ज़रूरत है, कोई सॉल्व पेपर लाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से सब कुछ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको प्लेलिस्ट में जाकर देखें, वहाँ पर आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। प्लेलिस्ट में जाकर देखें, वहाँ पे अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। अब करते हैं स्टार्ट। ये थोड़ी सी सूचना थी, ये मैंने बताना आपको अच्छा समझा। तो देखिए, BSc part first, BSc part first paper second organic chemistry, organic chemistry के अंदर से पांच क्वेश्चन आपको करवाने जा रहा हूँ। कल इसका सेकंड पार्ट आ जाएगा वीडियो का, तो देखना उसको। तो प्रश्न नंबर एक, C H three, C H three मूलक तथा एस ओ थ्री में प्रत्येक परमाणु पर औपचारिक आवेश की गणना कीजिए। मोस्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो इसे आप लिख लीजिएगा। सी एच थ्री अच्छी तरह से देखिए, अब दिखेगा आपको। सी एच थ्री मूलक तथा एस ओ थ्री में प्रत्येक परमाणु पर औपचारिक आवेश की गणना कीजिए। क्वेश्चन नंबर एक हो गया। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। एस एन वन तथा एस एन टू अभिक्रियाओं के मध्य अंतर स्पष्ट कीजिए। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। तो देखिए, एस एन वन व एस एन टू अभिक्रियाओं के मध्य आपको अंतर स्पष्ट करना होगा, इनके मध्य जो डिफरेंस है उनको आपको लिखना होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, यहाँ पे ये रहा, अभिक्रियाओं की क्रियाविधि के अध्ययन के लिए समस्थानिक लैम्बलिंग विधि का वर्णन कीजिए। अभिक्रिया की क्रियाविधि के अध्ययन के लिए समस्थानिक लैम्बलिंग विधि का वर्णन कीजिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तीन जो है ये 2017 और 18 लगातार पूछा गया क्वेश्चन है, तो ये अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो इसलिए मैंने आपको बताना अच्छा समझा। और दोस्तों एक बात मैं आपसे कहूँगा कि वीडियो को शेयर ज़रूर करें, जिससे कि आपके दोस्तों को कुछ बेनिफिट मिल सके। क्या है कि किसी को पता नहीं रहता है कि बीएससी की क्लासेज यूट्यूब पे मिलती नहीं है, और आप बोलोगे कमेंट बॉक्स में तो मैं इनका आपको हल भी करवा दूंगा। प्रश्न नंबर चार देखिए, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है आपको। तो देखिए यह हाँ पहला था जिसके ऊपर टिप्पणी लिखनी है, नियमनिष्ठ आवेश, नियमनिष्ठ आवेश और समस्थानिक प्रभाव, इन दोनों पर आपको टिप्पणी लिखनी है। क्या लिखनी है? टिप्पणी लिखनी है। आगे देखिए जो क्वेश्चन नंबर पाँच है आपके पास वो ये रहा, पुनर्विन्यास अभिक्रियाओं से क्या तात्पर्य है। पुनर्विन्यास अभिक्रिया जो है उनसे क्या तात्पर्य है, इसके बारे में आपको लिखना है। और ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों ये मैं आपको ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ, पाँच पाँच क्वेश्चन करवाऊंगा, इन्हें आप लिख लीजिएगा। अब पांच क्वेश्चन कल बता देंगे, रोज़ पाँच पाँच क्वेश्चन बताएंगे। तो ये देखें अच्छा क्वेश्चन है, आए हुए हैं क्वेश्चन पिछले पाँच वर्षों में। और आपको यदि देखना है तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, वहाँ पे आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।